वक्त FM 107 उर्दू रेडियो कतर पे हिशाम के साथ टेक्नॉलिजी का वो शो जिसमें आपका धेर सारा फायदा होने वाला है जिया शो का नाम है साउंटेक साउंटेक विद आरजे हिशाम कभी सोचाए के कोई ऐसा कैमरा है जो हर सू की हर वक्त तस्वीर ले सके क्या सुना है कि आपल के हेड़कोर्टर्स में क्या चल रहा है और साथ साथ क्या आप जानते हैं कि कोई एक ऐसा तरीका भी हो सकता है जो आपकी सेफ ड्राइविंग को और ज़्यादा सेफ बना सकता है वेल ये सब और बहुत कुछ आज के साउंट टेक में जो हमार साथ पहली दफा जोड़े उनको बताते चलें कि शो का फॉर्माट कुछ इस तरह से है कि सबसे पहले बात होती है कुछ आप्स और कुछ सौफ़वेर्स की जिनकी मदद से आपकी डेली लाइफ आपकी जो रोज मर्रा की जिन्दगी है उसके काम बड़े-बड़े छोटे-छोटे हो जाते है मुश्किलें और आसान हो जाती है और बेसिकली आपको प्यारे-प्यारे मज़धार से नवाले मिलते हैं फिर वहां से हम अपनी गाड़ी को आगे दोड़ाते हैं और जाके रुकते हैं टेक्नोलोजी के टोटकों के दर पे जहां पर हम कुछ हैक्स औंट्रिक्स के मदद से रस्ते में आने वाली अर्चने रस्ते में आने वाली कुछ मुश्किलों को साइट पे कर देते हैं ताके ये जो सफर है स्मूदली जारी रहे and then after that हम जाके करते हैं टेक्नोलोजी की हलकी भूल की विंडो शॉपिंग and then finally इससे पहले हम अपनी गाड़ी को पार्क करें हम नजर डालेंगे के टेक्नोलोजी की दुनिया में आजकल क्या है नया ताजा किसके मार्ण में है क्या आइडिया और क्या वो उन पर काम करने के लिए कुछ कर भी रहें के नहीं तो बताब further ado शुरुआत करते हैं पहले सेग्मेंट से जिसका नाम है Apps This Week आज की आप्स में सबसे पहले बात करते हैं कुछ फोटोग्रफी की देखिए आजकल का जमाना ऐसा है कि किसी भी ट्रिप पे कुई जाये तो एक सेंटेंस जरूर सुनने को मिलता है वो है यार तेरे पास आइफोन है ना तो यार तू फोटो ले ले मेरी तेरी आइफोन में के कैमरा यार जबर्दस फोटो आएगी क्यूंकि आइफोन ने अपनी कैमरा इसकी गेम को बिलकुल दूर सबसे आगे पहुचा दिया हुआ उनके रिच कॉलर्स, उनके क्वालिटी, उनके मेगा पिक्सिल्स सारा कुछ बहुत जबर्दस तरीके से बैलन्स भी है और बाकी चीज़ों से बहुत आगे भी अगर आपको थोड़ी बहुत भी टेकनिकल नो हाव आपको फोटोग्रफी के बारे में कुछ हलका भुलका भी पता है और ज़्यादा जानने के आपको टाइम नहीं लेकिन फिर भी अच्छी फोटोग्रफी करना चाहते हैं यह आप बनी है खास आइफोन के कैमरा को और जादा अपना पोटेंशल हिट करने के लिए यह बिल्कुल कैमरा को अपन की लिमिट तक पहुचाएगी तो अपनी फोटोग्रफी को नेक्स लेवल पे लेके जाना है यह बेसिकली आपके कैमरा को प्रो मोड में ले जाएगी जहां आप हर छोटी से छोटी से चोटी सेटिंग को जैसे एक बड़े प्रोफेशनल कैमरा में आप छेडखानी उनके साथ कर सकते हैं तो इस अप के जरिए अपने आईफोन के कैमरा की भी उन सेटिंग्स तक आपकी रसाई हो जाएगी पॉसिबल हां इतना जबरदस काम है तो छोटी मोटी कीमत भी अदा करनी पड़ेगी विच इस सालाना बारा डॉलर अगर आपको फॉटोग्रफी पसंद है अगर आपका ये फैशन है धिन आई रोंग तिंक के पैशन पर कोई कीमत लगाई जा सकती है क्योंके कहते हैं कि photography is only half the equation और बक्या आदा हिससे इस equation का है editing और ये भी कुछ लोगों का मानना है कि editing जो है वो फॉटोग्रफी से भी जादा important है क्योंकि editing जो है वो या तो तस्वीर को और जादा उजागर और जादा जिन्दा कर सकती है या बिलकुल उसका जनाजा निकाल सकती है If done poorly तो अब तक अगर आपने वो app यूज की और आगे आप पहुंच के अब सोचने के अब क्या किया है जाए Well, now is the time to use an app called Darkroom D-A-R-K-R-O-O-M बच्पन में हम यह विली कोई game भी खेला करते थे लेकिन यह वो नहीं है This is an app जो के अपनी category की apps में काफी उपर वर्ले ranking पर है और यह raw और pro raw formats को भी edit कर सकती है और बहुत कमाल से और मज़े की बात यह दरखास यह कि यह app है बिलकुल free तो अगर आपके पास कोई collection है किसी vacation की, किसी picnic की या किसी खास याद की और उसे थोड़ा सा और बहतर तरीके से हमेशा के लिए save करना चाहते हैं तो I think you should try it out Darkroom है app का नाम यहां जाकर आप pre-search भी इनके use कर सकते हैं दूसरे लोगों की examples भी देख सकते हैं कि उन्होंने कैसे edit किया यार यह वले color मेरी photo में क्यों नहीं आ रहे है Try it out, let me know on my Instagram handle which is at rjhisham.dohab at rjhisham.doha आपके feedback, सवालों का भी मुंतजर और इस बारे में तो हमारी बात होती ही रहेगी Moving on to the next one जिसे आपके बारे में बात करने जा रहा हूँ उसका तालुक है आपकी productivity से यानि आपके दिन में आप कितने ऐसे काम करते हैं जिनका वाकई में कुछ फाइदा होता है आपको ये एक बहुत ही simple और decent सी app है जिसका नाम है calendar notification और ये आपके calendar जैसा के नाम से जाहिर है calendar या agenda को बिलकुल जहां आपकी notifications आती है फोन में उसी तरह एक चोटा सा widget आपको display कर देता है फर्स कीज़े जैसे आपकी weather app होगी आपका मौसम का forecast आपको बताता रहता है बहुत चोटा सा काम है बहुत सा भी है लेकिन जब आप पानी पी के इसको चेक करेंगे तो खुद ही एक बहुत अच्छी सी positive feeling आएगी और वही positive momentum लेके आप अपने पूरे दिन को बहुत जबर्दस कर सकते हैं आपका नाम है calendar notification और हाँ इस अपको आप अपनी मर्जी से जिस तरह चाहें कस्टमाइज भी कर सकते हैं बहुत से लोगों ने बहुत से तरीके ट्राइ किये हैं आप भी कीजिये और अगर नहीं भी कर सकते कस्टमाइज कोई वो मूड नहीं है तो आप ज़रूर यूज कीजिएगा क्योंके आपका दिन बहतर हो जाए इससे बड़ी बात मेरी लिए क्या होगी दू ट्राइड आउट चलते चलते अब हमारी गाड़ी आरुकी है है आपके साथ शेयर करूंगा मैं कुछ टेक्निकल किचम के टोटके पहला टोटका जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो मेरे जानने वालों में सबसर ज़्यादा मैं ही यूज़ करता हूँ और वो है आपकी सेफ ड्राइविंग को थोड़ा सा और सेफ करने के लिए आपके पास पिर चाहे आईफोन हो या एंडॉइड ये टोटका हर जगा अपलाई हो सकता है क्योंके most smart phones now have an artificial intelligence जैसे के iPhone में हमारे पास Siri है Amazon की है Alexa इसी तरह Google हर एक phone का कुछ ना कुछ इस तरह का हिसाब किताब है तो आप क्या कर सकते हैं अपने जो contact सेफ करेंगे उनको इस तरह से सेफ कीजिए कि बोले तो वो बोलने में आसान हो बेशक छोटे मोटे करते तो गाड़ी चलाते हैं अगर किसी को कॉल करनी है तो सिर्फ आपने कहा है Siri कॉल ये कॉल फलांग कॉल या और आपको phone को टच करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी कि चाहे phone हो अपकी जेब में कान में लगे हैं आपके headphones या गाड़ी की Bluetooth से भी connect हो सकता है There are many many ways, बहुत जादा तरीके हैं कि आप अपनी हर जर्णी को और जादा सेफ करें और जादा महफूस तरीके से गाड़ी चलाएं क्यूंकि गाड़ी आप सेफ चलाएंगे तो ना सिर्फ आपका भला है बलके आपके इर्द गिर्द उनकी जानों को भी थोड़ी सी और security मिलती है आपकी जानब से आपकी जिंदगी में इससे एक बहुत अच्छा फर्क जरूर पड़ेगा ओन से नेक्स वन जनाब सीरियस किसम के टोटके तो हम शेयर करते ही रहते हैं लेकिन थोड़ा सा फ़न भी होना चाहिए जिंदगी में और हलकी बुल की entertainment की भूग आपकी मिठाने के लिए एक बहुत सा simple सा trick है मेरे पास एक website की सूरत में जिसका नाम है neal.fun और इस website पर आपको मिलेंगे तेर सारे fun facts from the moment you were born यानि कि आपके पैदा होने से लेकर अब तक क्या कुछ हो चुका है एक बड़ी ही मज़िदार से catalog की शकल में आपको नज़र आएगा सिर्फ आपको क्या करना है अपनी date of birth एंटर करनी है और फिर enjoy इस तरह आप जानिये कि आपके पैदा होने से लेकर अब तक दुनिया वालोंने क्या क्या कारणामे अंजाम दिये हैं Moving on Technology की दुनिया के एक तारीखदान है एक historian है Christian Lewis Lang जिनका कहना था कि technology is a useful servant but also a dangerous master यानि कि technology अगर आप फायदे के लिए यूज़ करेंगे तो आपका बहुत जबरदस तरीके से साथ देगी लेकिन अगर आपने नजर ना रखी अगर आपने ध्यार ना रखा कि किदर किदर क्या क्या कुछ यूज़ कर रहे हैं तो वो आपके लिए खत्रा भी हो सकती है क्योंकि remote control है ना जैसे आपके हाथ में होना चाहिए remote control आपको नहीं control करेगा तो उसका चोटा सा hack ये है कि आप नजर रखिए अपने screen time पर अगर आपके फोन में ये feature है तो उसे जरूर on कीजिए then at the end of the week आपको पता लगेगा कि आपने कितना वक्त किस आप पे गुजा रहा है और वहां से आप अपने वक्त की कीमत का भी अंदाज़ा लगा सकते हैं क्योंकि अपने वक्त की कदर आपने खुद करनी है भाई साब ठीक हो गया तो जाएए सरच कीजिए अपने settings में screen time और उसे on कर दीजिए इसमें एक और feature आपकी मदद करने के लिए ऐसा भी आता है कि अपस पर आप limit लगा सकते हैं कि एक दिन में मैंने इस अप को एक घंटे से जादा यूज नहीं करना तो जब एक घंटा हो रहा होगा तो पांच मिनट पहले आप को और की सी एक warning आजए स्मार्ट वाचेस का एक ट्रेंड हर जगा बहुत जोरो शोर से जारी है जिसको नहीं भी जरूरत होती वो ले लेता है क्यूंके फिर जरूरत निकल ही आती है और इस गेम में बहुत आगे है या सबसे आगे है कुछ लोगों के मताबएक आपल की स्मार्ट वाच सीरीज आपल वाच सीरीज 8 में बॉडी टंपरेचर सेंसर भी होगा जो के आपको वक्त पे बता देगा कि कहीं आपको कोई बुहार शुखार दो नहीं होने लेगा और ये आपको एक्जाक्ट रीडिंग नहीं देगा लेकिन आपको बताएगा कि इस वक्त आपके बॉडी टंपरेचर में एक दम से कोई चड़ान आई है जो के आपको इंकरिज करेगा कि आप जाके किसी डॉक्टर से रुजू करें या फिर घर पे ही घर्मोमीटर से चेक कर लें कि यार कोई मसला तो नहीं चल रहा सो लेट सी के आपल वाच में ये फीचर आता है के नहीं और इसके साथ साथ एक और लीक आपल की दुनिया से ऐसी भी आई है के सीरीज एट में आपको मिलेगा थोड़ा सा और रगड स्मार्ट वाच यानि के थोड़ा सा और मजबूत और लकड हाजम पत्थर हाजम एक्स्टीरियर जो के है एक्स्ट्रीम स्पोर्ट्स आथलीट्स के लिए जो पहाड़ों पे चल रहे होते हैं दरियाओं में स्विमिंग कर रहे होते हैं वाटर वाल्ट से चलाहन लगा देते हैं या फिर कभी कबार तो जहाज से भी सो लेट्स सी कि इस दफा उनकी लिए क्या आता है और अल्सो कहा ये जा रहा है कि ऐसे कुछ नए सेंसर्स जो आपल वाच से होगा जो के छोटा एडिशन होता है उसमें इस तरह के सेंसर्स मौजूद नहीं होंगे सो लेट्स सी कि जब रमासाल में सेप्टमबर में या आप सम रहे हैं साउंट टेक विद आर जे हिशाम बात हो जहां एक्स्ट्रीम स्पोर्ट्स की तो फिर जहन में आता है साथ ही साथ आक्शन कैमरा के इतने मैंने कारनामे सर अंजाम दिया इनको रिकॉर्ड कैसे करूं में आजकल मार्केट में सबसे आगे या बहुत मकबूल एक डिवाइस है जिसका नाम है इंस्टर 360 1X2 इंस्टर 360 सी कैमराज में ही ये एक बहुत जबर्दस्ट एडिशन है और फ्रम परसनल एक्सपिरियंस थोड़ा बहुत हमें भी यूज़ करने का मौका मिल गया इस में ये करता क्या है कि 4K नहीं बलके 5.7K तक रेजलूशन की जबर्दस्ट वीडियो बना सकता है और ना सिर्फ सामने की ना सिर्फ साइड्स की बलके हर तरफ की 360 लिटरिली हर तरफ की वीडियो ये बनाएगा और उसको आप देखेंगे कैसे उसको अगर आपने सोचा की एडिट्रिड कैसे करना तो साथ ही साथ इंस्टा स्टूडियो भी एक सॉफ़वेर आता है जिसकी मदद से सारे काम आपके आसान हो जाते है इसके साथ आपको मिलेगी एक इन्विजिबल सेल्फी स्टिक जिसकी मदद से आपने कैमरा को जहां पर भी गुमाना है पिरान माइक जो के हर सू की चारों सू की आडियो भी रिकॉर्ड करते रहेंगे इस वंडरफुल अगर आपके पास कोई मौका आ रहा है जहां पर आप कोई एक्स्ट्रीम टाइप वीडियो बनाना चाहते हैं आई हाइली रेकमेंड कि आप इस आक्शन कैम को ज़रूर ट्राइ की इन टेक्नालोजी की दुरिया में ताज़ा तरीन और लेटिस्ट खबर इस वक्त हर जगा एक ही है और वो है कल होने वाले एसुस के फोन लाँच एवेंट की खबर ये फोन टार्गेट करता है गेमर कम्यूनिटी को जिनको एक जगा बैठके आफ गेम कहलने का मजानी आता उनको चाहिएंगे में on the move जहां जा रहे हैं साथ साथ गेम भी चल रही है जिस वज़ा से इस फोन की स्क्रीन भी काफी अच्छी खासी बड़ी है विच इस 6.78 इंच और स्क्रीन का रिफ्रेश्ट रेट है 165 हर्ट्स एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि इसकी राम होगी 18GB 18GB यार इतने मेरे लापटॉप की नहीं है और साथ स्टोरिज होगी एक टेरावाइट बहुत ही नेक्स लेवल बहुत ही एक्स्ट्रीम इसमें स्पेसिफिकेशन आएंगी Asus ROG Phone 6 और Phone 6 Pro ये दोनों फोन्स कल Asus के इवेंट में लाँच होंगे और फिर नजर आएगा कि क्या कुछ दिया जा रहा है क्या कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स हैं क्या कुछ ऐसा भी है जिसके अभी तक लीक्स वगहरा नहीं आएं साथी साथ इसमें का सीन कुछ ऐसे है कि ट्रिपल कैमरा रेर सेट अप होगा जिसमें होगा 64 Megapixel का primary sensor अब सोच रहें इतनी ज़ादे ची और ये device एक success हो आने वाले प्रोग्राम में इस पर एक हम review भी जरूर देंगे अगर आपके पास कोई suggestion है या कोई और device चाहते हैं जिस पर मैं review करूँ या उसको share करूँ बाकी community के साथ तो जरूर हमें message कीजिएगा at my Instagram handle which is at rjhisham.doha at rjhisham.doha technologies related कोई और भी आपके पास सवाल हो suggestion हो then you are obviously most welcome आपके feedback का मुंतजर रहूंगा मैं और फिल्हाल चाहूंगा आपसे इजाज़त अगले प्रोग्राम तक के लिए अपना और अपनी devices का बहुत जादे ख्याल रखियेगा stay tuned to FM 107 Allah Hafiz